हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel JP education centre पर। तो फ्रेंड्स, हमने आपके लिए क्लास टेन के 50 सामाजिक विज्ञान के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लेकर आ गए हैं, जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इस बार यानी 2024 में पक्का पूछेगा ही पूछेगा। यदि आप इन 50 क्वेश्चनों में से अगर 40 भी कर कर जाते हैं तो आप 90 परसेंट कर कर आइएगा। यदि फ्रेंड्स आपको इन सभी क्वेश्चनों में से किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता होगा तो प्लीज़ कमेंट करिएगा। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, हम चलते हैं क्वेश्चन की ओर। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि सत्रहवीं लोकसभा का चुनाव किस वर्ष हुआ? सत्रहवीं लोकसभा का चुनाव किस वर्ष हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 2019 में। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा 2019 में। सत्तरवीं लोकसभा का चुनाव कब हुआ था? तो 2019 में, याद रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा कि भारत में राष्ट्रीय स्तर पर पंचायती राज की स्थापना कब हुई? भारत में राष्ट्रीय स्तर पर पंचायती राज की स्थापना कब हुई? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय स्तर पर पंचायती राज की स्थापना हुई थी, याद रखना। ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा कि कौन सा कदम लोकतांत्रिक सुधार का सूचक है? कौन सा कदम लोकतांत्रिक सुधार का सूचक है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पंचायती राज। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा पंचायती राज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा कि आधुनिक युग में प्रत्यक्ष लोकतंत्र कहाँ है? आधुनिक युग में प्रत्यक्ष लोकतंत्र कहाँ है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा स्विट्जरलैंड में। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा स्विट्जरलैंड में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि वर्तमान में भारत में कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? वर्तमान में भारत में कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आठ। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। वर्तमान में कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? तो आठ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा है कि बिहार में पंचायती राज का स्वरूप क्या है? बिहार में पंचायती राज का स्वरूप क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा, जैसे ग्राम पंचायत, पंचायत समिति, जिला परिषद। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा है कि सत्रहवीं लोकसभा में महिलाओं की संख्या है कितनी है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अठहत्तर। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। सत्रहवीं लोकसभा में महिलाओं की संख्या कितनी है? अठहत्तर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा है कि गठबंधन सरकार की पकड़ प्रशासन पर कैसी होती है? गठबंधन सरकार की पकड़ प्रशासन पर कैसी होती है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ढीली। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा ढीली।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा है कि भारत में सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? भारत में सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति, राष्ट्रपति। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा है कि भारतीय योजना आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? भारतीय योजना आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा Pandit Jawaharlal Nehru. Option number C इसका सही आंसर हो जाएगा पंडित जवाहरलाल नेहरू। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा है कि जर्मनी का एकीकरण कब पूरा हुआ? जर्मनी का एकीकरण कब पूरा हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा कि निम्नलिखित में कौन हमारे रहन सहन के स्तर को प्रभावित करता है? निम्नलिखित में कौन हमारे रहन सहन के स्तर को प्रभावित करता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रति व्यक्ति आय। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा प्रति व्यक्ति आय। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा कि अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र में हरित क्रांति संबंधित है? अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र से हरित क्रांति संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा प्राथमिक क्षेत्र से। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा प्राथमिक क्षेत्र से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा कि गांधी जी ने सत्याग्रह का पहला प्रयोग कहाँ किया था? गांधी जी ने सत्याग्रह का पहला प्रयोग कहाँ किया था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चंपारण में। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा चंपारण में गांधी जी ने सत्याग्रह का पहला प्रयोग किया था, याद रखना, ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा कि ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन की स्थापना किस वर्ष हुई? ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन की स्थापना किस वर्ष हुई? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 1920 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर हो जाएगा 1920 ईस्वी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा है कि बिहार की किस नदी की उत्पत्ति अमरकंटक से हुई है? बिहार की किस नदी की उत्पत्ति अमरकंटक से हुई है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सोन नदी की। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा सोन नदी की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा कि भारत का सबसे बड़ा रेलवे क्षेत्र कौन है? भारत का सबसे बड़ा रेलवे क्षेत्र कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उत्तर रेलवे क्षेत्र। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा उत्तर रेलवे क्षेत्र।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा कि सिंहली किस देश की राजभाषा घोषित किया गया है? सिंहली किस देश की राजभाषा घोषित किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा श्रीलंका की। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर हो जाएगा श्रीलंका की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा कि बिहार में पृथक राज्य का दर्जा कब दिया गया? बिहार में पृथक राज्य का दर्जा कब दिया गया? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 1912 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर 20 का सही आंसर हो जाएगा 1912 ईस्वी में बिहार को पृथक राज्य का दर्जा दिया गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा कि आधुनिक शहर सबसे पहले कहाँ बसने शुरू हुए थे? आधुनिक शहर सबसे पहले कहाँ बसने शुरू हुए थे? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इंग्लैंड में। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा इंग्लैंड में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि किस राज्य में खनिज तेल का विशाल भंडार है? किस राज्य में खनिज तेल का विशाल भंडार है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा असम में। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा असम में खनिज तेल का विशाल भंडार है, याद रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि रेशम उद्योग का प्रसिद्ध केंद्र कौन है? रेशम उद्योग का प्रसिद्ध केंद्र कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा भागलपुर। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर हो जाएगा भागलपुर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि बिहार में सबसे कम वर्षा किस जिला में होती है? बिहार में सबसे कम वर्षा किस जिला में होती है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बक्सर जिला में। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा बक्सर जिला में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन दलित पैंथर्स के कार्यक्रम से संबंधित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन दलित पैंथर्स के कार्यक्रम से संबंधित नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दलित सेना का गठन। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा दलित सेना का गठन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा कि भारत में पहली बार केंद्र में गैर कांग्रेसी सरकार कब बनी थी? भारत में पहली बार केंद्र में गैर कांग्रेसी सरकार कब बनी थी? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 1977 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर 20 का सही आंसर हो जाएगा 1977 ईस्वी में भारत में पहली बार केंद्र गैर कांग्रेसी सरकार बनी थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा है कि किसके नेतृत्व में 1977 में जनता पार्टी की सरकार का गठन हुआ? किनके नेतृत्व में 1977 में जनता पार्टी का सरकार का गठन हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मोरारजी देसाई के नेतृत्व में। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा मोरारजी देसाई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि भारत की राजधानी कहाँ है? तो ये तो बहुत हल्का क्वेश्चन हो गया। तो भारत की राजधानी कहाँ है? नई दिल्ली। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा, याद रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा है कि 26 दिसंबर 2004 को विश्व के किस हिस्से में भयंकर सुनामी आया था?
26 दिसंबर 2004 को विश्व के किस हिस्से में भयंकर सुनामी आया था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बंगाल की खाड़ी में। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा बंगाल की खाड़ी में 26 दिसंबर 2004 को विश्व के हिस्से में भयंकर सुनामी आया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि भारत का सबसे पूर्वी राज्य कौन है? भारत का सबसे पूर्वी राज्य कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा Arunachal Pradesh. Option number D इसका सही आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश, भारत का सबसे पूर्वी राज्य है, याद रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि निम्न में कौन आर्थिक आधारभूत संरचना का घटक है? निम्न में कौन आर्थिक आधारभूत संरचना का घटक है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वित्त। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा वित्त। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि समकालीन विश्व में सरकार का सबसे लोकप्रिय रूप क्या है? समकालीन विश्व में सरकार का सबसे लोकप्रिय रूप क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा लोकतंत्र। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा लोकतंत्र। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि साइकिल किस राजनीतिक दल का चुनाव चिन्ह है? साइकिल किस राजनीतिक दल का चुनाव चिन्ह है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा समाजवादी पार्टी का। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर हो जाएगा समाजवादी पार्टी का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा कि 1921 में सरकार द्वारा गठित राजस्व आयोग के अध्यक्ष कौन थे? 1921 ईस्वी में सरकार द्वारा गठित राजस्व के आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा Ibrahim Rahimtulla. Option number A इसका सही आंसर हो जाएगा इब्राहिम रहीमतुल्ला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा है कि निम्न में से भूकंप तरंग मापन यंत्र कौन है? निम्न में से भूकंप तरंग मापन यंत्र कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सिस्मोग्राफ। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा सिस्मोग्राफ द्वारा क्या मापा जाता है? तो भूकंप तरंग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा है कि इंडियन स्टेट यूटिलिटी कमीशन के अध्यक्ष कौन थे? इंडियन स्टेट यूटिलिटी कमीशन के अध्यक्ष कौन थे? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा John Simon. Option number D इसका सही आंसर हो जाएगा जॉन साइमन। जॉन साइमन क्या थे? तो इंडियन स्टेट ट्यूटर के कमीशन के अध्यक्ष थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा कि निम्नलिखित में से कौन सी प्राकृतिक आपदा नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सी प्राकृतिक आपदा नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा युद्ध। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा युद्ध। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा है कि सबसे उत्तम किस्म का कोयला होता है, कौन होता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एंथ्रासाइट। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा एंथ्रासाइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा है कि नदियों में बाढ़ आने का प्रमुख कारण क्या है? नदियों में बाढ़ आने का प्रमुख कारण क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी।
जैसे जल का अधिकता से बाढ़ आ जाता है, नदी के तल में अवसाद के जमाव से, वर्षा की अधिकता से। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि चावल किस प्रकार की जलवायु का पौधा है? चावल किस प्रकार की जलवायु का पौधा है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उष्ण आर्द्र। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा उष्ण आर्द्र। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा है कि मुद्रण सबसे पहले किस देश में आरंभ हुआ? मुद्रण सबसे पहले किस देश में आरंभ हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चीन में। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा चीन में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय मानक संगठन का मुख्यालय कहाँ है? अंतर्राष्ट्रीय मानक संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जेनेवा। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा जेनेवा में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा है कि किस वर्ष साइमन कमीशन भारत आया? किस वर्ष साइमन कमीशन भारत आया? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में साइमन कमीशन भारत आया था, याद रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा है कि निम्न में से कौन सा आधुनिक मुद्रा का एक रूप है? निम्न में से कौन सा एक आधुनिक मुद्रा का एक रूप है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कागज के नोट। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर हो जाएगा कागज के नोट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा है कि अखिल भारतीय किसान सभा का गठन किस वर्ष हुआ था? अखिल भारतीय किसान सभा का गठन किस वर्ष हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में अखिल भारतीय किसान का सभा का गठन हुआ था, याद रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा है कि परिवहन के साधनों में सबसे सस्ता परिवहन का साधन कौन है? परिवहन के साधनों में सबसे सस्ता परिवहन का साधन कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जल। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर हो जाएगा जल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा है कि भारत के किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय सबसे कम है? भारत में किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय सबसे कम है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बिहार राज्य की। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा बिहार राज्य की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा है कि जर्मनी के एकीकरण के लिए कौन उत्तरदायी है? जर्मनी के एकीकरण के लिए कौन उत्तरदायी था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बिस्मार्क। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर हो जाएगा बिस्मार्क जर्मनी के एकीकरण के लिए उत्तरदायी था, यह भी याद रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा है कि बोकारो इस्पात संयंत्र किस देश के सहयोग से खोला गया?
बोकारो इस्पात संयंत्र किस देश के सहयोग से खोला गया? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा रूस के। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा रूस के। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा है कि भारत छोड़ो आंदोलन का प्रसिद्ध नारा क्या था? भारत छोड़ो आंदोलन का प्रसिद्ध नारा क्या था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा करो या मरो। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर हो जाएगा करो या मरो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहीं देखिए लास्ट क्वेश्चन है, देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है कि भारत में Tata hydro electric power station की स्थापना कब हुई? भारत में Tata hydro electric power station की स्थापना कब हुई? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 1910 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा 1910 ईस्वी में।